नमस्कार, राधे राधे। Trinetra Bhagya में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपके साथ आचार्य कन्हैया दास। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं महिलाओं के अकेले जाने के विषय में। कहाँ कहाँ महिलाओं को अकेले नहीं जाना चाहिए। मैं आपको आज बताने वाला हूँ चार ऐसी जगह जहाँ पर महिलाओं को अकेले जाना वर्जित है, नहीं जाना चाहिए। अगर महिलाएं इन जगहों पर अकेले जाती हैं तो महिलाओं को ऐसी जगह जाने पर इनको दोष लगता है, इनके घर में सुख इनके घर से चला जाता है, इनके घर से धन लक्ष्मी का भी वास इनके घर में नहीं रहता है, इनके घर से लक्ष्मी चली जाती हैं। अगर आप इन जगहों पर अकेली जाती हैं तो निश्चित ही आपको दोष प्राप्त होता है। मैं आपको बताने वाला हूं ऐसी चार जगहें। सबसे पहले आपको नहीं जाना चाहिए अकेले, वो है शमशान। शमशान स्थल पर किसी भी महिला को अकेले नहीं जाना चाहिए। वैसे तो शास्त्र सम्मत बात यह है, शमशान पर, शमशान घाट पर भी कभी भी किसी महिला को नहीं जाना चाहिए। अगर कोई किसी कारणवश जा भी रही हैं तो उनको अकेले जाना बिल्कुल वर्जित है। वैसे ही दूसरी जगह दूसरी जगह है मद्यशाला, जहाँ पर नशा किया जाता है, जहाँ पर शराब का सेवन किया जाता है। ऐसी जगह पर जाना महिलाओं के लिए बिल्कुल वर्जित है। अगर आप ऐसी जगह जाती हैं तो आपको दोष लगता है, आपके पति की हानि होती है, यहाँ तक कि आपको किसी विशेष ऐसी स्थिति में भी आपको परेशानी उठानी पड़ सकती है जो आपके जीवन के लिए विशेष घातक हो सकती है। तीसरी स्थान है किसी निर्जन वन, एकांत वन में। एकांत वन में आपको बिल्कुल भी ऐसी अकेली महिला को नहीं जाना चाहिए। अगर आप वन में अकेली जा रही हैं तो आपको किसी भी ऐसे हिंसक पशु से खतरा हो सकता है या किसी अन्य प्रेत बाधाओं से भी आप युक्त हो सकती हैं। प्रेत बाधाओं का खतरा भी आपके जीवन में आ सकता है। शास्त्र सम्मत बात यह है कि किसी भी निर्जन वन में किसी महिला को कभी भी अकेले नहीं जाना चाहिए। साथ साथ चौथी जगह, उद्याने मद्यपाने च पिता गृह गमनेन च। चौथी जगह है पिता के घर। किसी भी महिला को पिता के घर भी कभी अकेले नहीं जाना चाहिए। किसी विशेष परिस्थिति में है तो एक अलग विषय है, नहीं तो आपको अपने पति के साथ ही अपने पिता के घर जाना चाहिए, अकेले नहीं जाना चाहिए और बिना किसी निमंत्रण के नहीं जाना चाहिए, क्योंकि जो भी ऐसा करता है उनके जीवन में परेशानियां आती हैं। माता सती ने, शास्त्र सम्मत बात यह है कि माता सती ने अपने पति की आज्ञा के बिना अपने पिता के घर गमन किया, जिससे उनको अपमान झेलना पड़ा और साथ-साथ उन्होंने अपनी देह का भी त्याग करना पड़ा। उनको इतना अपमान झेलना पड़ा कि उन्होंने अपनी देह का त्याग किया। ऐसी स्थिति बन जाती है। इसीलिए पिता के घर भी कभी भी किसी स्त्री को अकेले नहीं जाना चाहिए और बिना बुलाए नहीं जाना चाहिए। उद्याने मद्यपाने च पिता गृह गमनेन च आज्ञा भंगो न कर्तव्यम वरवाक्य चतुष्टकम। अर्थात आपको कभी भी किसी ऐसे जगह पर नहीं जाना चाहिए जहां पर एकांत का वास होता हो। पिता के घर भी अकेले नहीं जाना चाहिए। जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। और आपको अपनी kundali के विषय में यदि जानना है, आपको kundali का विश्लेषण कराना है या कोई और अन्य जानकारी आप यदि जानना चाहते हैं तो आप हमारे नंबर पर संपर्क कर सकते हैं, हमसे बात कर सकते हैं।